दोस्तों, Mahabharat तो हम सबने देखा है, हम सबको Mahabharat की कहानी भी पता है, लेकिन Mahabharat में अगर लोगों ने सबसे ज्यादा किसी कैरेक्टर को पसंद किया है तो वो है Karn और Arjun की। Karn जिसको सूर्यपुत्र और kunti पुत्र बोला जाता है, उसकी कहानी अपने आप में ही बहुत ही दिलचस्प है। आखिर सूर्यदेव और kunti की मुलाकात कैसे हुई थी और Karn का जन्म कैसे हुआ था, Karn के पास में कवच और कुंडल आया कहां से और kunti क्यों Karn को अपना बेटा मानने से इनकार कर रही थी और इसके साथ साथ शुद्ध पुत्र होने के बावजूद भी Karn कैसे बन पाया इतना बड़ा योद्धा। चलिए आज के इस वीडियो में हम दानबीर कर्ण की पूरी कहानी जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, Karn को Karn के अलावा और भी बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे कि सूर्यपुत्र, kunti पुत्र, वासुसेना, अंगरा, दानवीर एटसेट्रा। Mahabharat में suryaputra karn के जैसा योद्धा ना तो Pandav ओं में कोई था और ना ही Kaurav ओं में, और उसको पराजित कर पाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन भी था अगर छल करके उसका कवच और कुंडल नहीं ले लेती। और इसीलिए Mahabharat में अगर किसी के साथ में सबसे ज्यादा अन्याय और छल हुआ था तो वो था suryaputra karn के साथ, क्योंकि पैदा होने के बाद ही उसके अपने ही माँ ने उसका त्याग कर दिया था। क्षत्रिय होने के बावजूद भी सब लोग उसको शुद्ध पुत्र कहकर अवहेलना करते रहे और काबिल होने के बावजूद भी द्रोणाचार्य और कोई भी गुरु उसको शिक्षा प्रदान करने से इनकार करता रहा। और यहाँ तक कि अंतिम युद्ध में जब Karn और Arjun की फाइनल युद्ध होने वाली होती है तब उससे छल करके कवच और कुंडल भी ले लेती है। Karn की कहानी की शुरुआत होती है ऋषि दुर्वासा से। जब वे kunti के पिता सूर्यसेन के घर आते हैं तब kunti ऋषि दुर्वासा की स्वागत और खातिरदारी बहुत ही अच्छे से करते हैं, जिससे प्रसन्न होकर ऋषि दुर्वासा kunti को एक सिद्ध मंत्र देता है, जिसका उच्चारण करके kunti किसी भी भगवान का पुत्र पा सकती थी। लेकिन kunti उस समय में युवा अवस्था में होने के कारण और उसके पास ज्यादा सूझबूझ न होने के कारण वो एक दिन उस मंत्र की जांच करने के लिए ऐसे ही उस मंत्र का उच्चारण कर लेती है और उस समय में सूर्य उदय हुआ होता है। और इसीलिए जब kunti उस मंत्र का उच्चारण करती है तब सूर्यदेव अपने एनर्जी का इस्तेमाल करके kunti को एक पुत्र का वरदान देते हैं और इस तरह से जन्म होता है suryaputra karn का। Karn जब जन्म लेता है तब वो कवच और कुंडल के साथ ही जन्म लेता है, लेकिन kunti कुंवारी होने की वजह से और लोगों के डर से वो उस बच्चे को नदी में प्रवाह कर देती है, जिसके बाद वो बहता हुआ अंगराज किंगडम में अधिरथ और राधा के पास पहुंच जाता है और फिर वही लोग suryaputra karn की परवरिश करते हैं। लेकिन अधिरथ शूद्र जाति से बिलोंग कर रहा होता है और उसका मेन काम होता है रथ को बनाना और इसके साथ साथ वो हस्तिनापुर के महाराज धृतराष्ट्र के सारथी भी होता है और इसीलिए suryaputra karn को शूद्र पुत्र भी बोला जाता है, क्योंकि उसको शूद्र जाति वाले अधिरथ ने पाल पोसकर बड़ा किया होता है। और ऐसे ही जब Karn बड़ा होता है तब शिक्षा और विद्या हासिल करने के लिए वो ऋषि द्रोणाचार्य के पास पहुंचता है, जहां पर Pandav और Kaurav पहले से ही शिक्षा हासिल कर रहे होते हैं। लेकिन द्रोणाचार्य सिर्फ क्षत्रिय को ही अपना शिक्षा और ट्रेनिंग दे रहा होता है और इसीलिए उसने सूर्यपुत्र Karn को यह कहकर इनकार कर देता है कि वो शूद्र जाति से बिलोंग करता है और वो क्षत्रियों को छोड़कर और किसी भी जाति को अपना शिक्षा नहीं देते हैं। जिसके बाद सूर्यपुत्र Karn और भी बहुत सारे गुरु के पास शिक्षा प्राप्त करने के लिए पहुंचता है, लेकिन सारे गुरु उसको यही कहकर इनकार कर देते हैं कि Karn शूद्र जाति से बिलोंग करता है और उसका ये काम ही नहीं है। और इसीलिए Karn फाइनली डिसाइड करता है कि वो सबसे बड़े गुरु और सबसे बड़े योद्धा परशुराम के पास में जाकर शिक्षा प्राप्त करेंगे, जो द्रोणाचार्य और भीष्म पितामह जैसे योद्धा का भी गुरु रह चुका था। लेकिन परशुराम भी सिर्फ ब्राह्मणों को ही अपना शिक्षा प्रदान करता था, वो ना तो क्षत्रिय को और ना ही किसी दूसरे जाति को अपना शिक्षा प्रदान करता था। और इसीलिए Karn ब्राह्मण बनकर परशुराम के पास में झूठ बोलकर उससे शिक्षा प्राप्त करने लगता है। Karn कहने को तो शूद्र जाति था, लेकिन उसके रगों में क्षत्रिय का खून होने की वजह से वो परशुराम से बहुत ही जल्द सारे विद्या और सारे शिक्षा सीख लेता है और देखते ही देखते Karn परशुराम का सबसे फेवरेट शिष्य बन जाता है। और इस तरह से दोस्तों Karn परशुराम से सारी विद्या और सारी शिक्षा लेकर एक महान योद्धा बनता है। लेकिन एक दिन जब परशुराम Karn की जांघों पर सिर रखकर सो रहा होता है, तब एक बहुत बड़ी मकड़ी Karn की जांघों पर काटने लगती है और उसके जांघों से रक्त निकलने लगता है। लेकिन फिर भी अपने गुरु परशुराम की नींद भंग ना करने के लिए Karn सारी पीड़ा को सहता रहता रहता है, लेकिन वो अपने गुरु परशुराम की नींद भंग नहीं करता है। और इसीलिए जब परशुराम की नींद खुलती है तब वो समझ जाता है कि Karn ब्राह्मण नहीं बल्कि क्षत्रिय है। और परशुराम Karn को ये कहकर श्राप देता है कि इतना सहन शक्ति ब्राह्मणों में नहीं बल्कि सिर्फ क्षत्रिय में ही हो सकता है। और इसीलिए वो Karn को ये श्राप देता है कि जब उसके सिखाए हुए विद्या और शिक्षा की जरूरत Karn को सबसे ज्यादा होगी तब वो विद्या Karn की किसी काम की नहीं रह जाएगी। और इस तरह से इधर Karn की भी शिक्षा पूरी हो चुकी होती है और उधर Pandav और Kaurav ओं की भी शिक्षा पूरी हो चुकी होती है। और इसीलिए एक दिन हस्तिनापुर में एक प्रतियोगिता रखा जाता है सारे पांडवों और सारे Kaurav ओं की क्षमता को जांच करने के लिए। पांडवों और Kaurav ओं में अगर द्रोणाचार्य का सबसे प्रिय शिष्य और सबसे सर्वश्रेष्ठ योद्धा कोई होता है तो वो होता है Arjun. और इसीलिए उस प्रतियोगिता में Arjun सारे Kaurav ओं और सारे योद्धाओं को बहुत ही बुरी तरीके से पराजित करता है और जिसमें Kaurav ओं की बहुत ही बेइज्जती होती है। लेकिन फिर उस प्रतियोगिता में आगे आता है suryaputra karn, लेकिन उसको उस प्रतियोगिता में शामिल ही नहीं होने दिया जाता है, ये कहकर कि वो शूद्र जाति से बिलोंग करता है और वो किसी राज्य का राजा भी नहीं होता है। और इसीलिए जो कि पांडवों से बहुत ही नफरत करता है, वो Arjun की औकात बताने के लिए suryaputra karn को अंगराज राज्य का राजा घोषित कर देता है। और यहीं से शुरू हुआ था दोस्तों suryaputra karn और Duryodhan के बीच की दोस्ती।
और फिर शुरू होता है दोस्तों सूर्यपुत्र कर्ण और Arjun के बीच में प्रतियोगिता, जिसमें सूर्यपुत्र कर्ण Arjun की पसीने छुड़ा देता है, लेकिन हारता कोई भी नहीं है। और अंत में इस प्रतियोगिता को इसलिए बंद किया जाता है ताकि Arjun और कर्ण एक दूसरे पर ब्रह्मास्त्र का इस्तेमाल ना कर ले। Mahabharat में Duryodhan और कर्ण की दोस्ती इतनी गहरी होती है कि सौ भाइयों की मौत के बाद भी Duryodhan के आंखों में से एक आंसू भी नहीं गिरता है। लेकिन जब कर्ण की मौत होती है तब Duryodhan भी बहुत ही फूट फूट कर रोता है और कर्ण भी शकुनी मामा को पसंद नहीं कर रहा होता है और वो बहुत बार Duryodhan को समझाने की कोशिश भी करता है कि शकुनी उसके लिए ठीक नहीं है। और इसके आगे की कहानी तो हम सबको पता ही है कि कैसे द्रौपदी का स्वयंवर होता है। भरी सभा में जुआ खेला जाता है जिसमें Pandav सब कुछ हारने के साथ साथ द्रौपदी को भी हार जाता है और कैसे उस सभा में द्रौपदी का चीरहरण किया जाता है और जिसका अंजाम फाइनली युद्ध में खत्म होता है। लेकिन दोस्तों एक बात जो बहुत ही कम लोगों को पता है कि जब द्रौपदी का स्वयंवर होता है जिसमें Arjun मछली की आंख को निशाना लगाकर द्रौपदी को जीत जाता है, उस स्वयंवर में सूर्यपुत्र कर्ण भी Duryodhan के साथ में शामिल होता है और अगर कर्ण चाहता तो वो उस स्वयंवर को बहुत ही आसानी से जीत सकता था और ये बात भगवान कृष्ण को भी पता होता है, लेकिन उसको उस स्वयंवर में सूत पुत्र होने की वजह से शामिल ही नहीं होने दिया जाता है। और इसके लिए सूर्यपुत्र कर्ण बहुत ही विरोध भी करता है, क्योंकि बहुत सारी किताबों में ऐसा भी लिखा गया है कि द्रौपदी शुरू में कर्ण को ही पसंद कर रही होती है, लेकिन जब उसको पता चलता है कि कर्ण सूत पुत्र है, फिर उसके बाद वो Arjun को चाहने लगती है। और दोस्तों अंत में जब Arjun कर्ण का वध करता है तब घमंड हो जाता है कि उसने महावीर और महान योद्धा कर्ण को पराजित किया है, लेकिन भगवान कृष्ण उसका ये घमंड ये कहकर तोड़ देता है कि कर्ण को हरा पाना ना तो Arjun के बस में था और ना ही कोई दूसरे Pandav ओं की बस में। अगर उसका कवच और कुंडल छल से नहीं ले लेती तो Arjun कभी भी कर्ण को पराजित नहीं कर सकता था। तो बस ये था दोस्तों आज का हमारा कहानी सूर्यपुत्र कर्ण के बारे में। आप क्या सोचते हो सूर्यपुत्र कर्ण के बारे में? अपना ओपिनियन नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।